सोया बीन में भाव आगे कैसे रहेंगे आये जाने की कोशिश करते हैं सोया बीन में मंदी आएगी या तेजी ये जाने के लिए इस वीडियो को अंतक्त जरूर देखिए दरसल पिछले दो सालों से सोया बीन के भाव किसानों को आहत करने वाले बने हुए हैं इतना ही नहीं پिछले वर्ष की तुल्ना में इस साल सोया बीन के भाव में लगबग 1,000 से जादा के गिरावट आ चुकी है पिछली वर्ष फरवरी महीने के दुरान सोया बीन के भाव न्यूंतंस मर्थन मुल्या यानी चैली सोरपे प्रति क्विंटल से भी नीचे चल रही है सोया बीन के भाव में ये गिरावट किसानों के लिए सबसे बड़ी चिंता का विश्य बनी हुई है दरसल लंबे समय से गिरावट जारी रहने के कारण किसानों और व्यपारियों को भी आगे की स्तिती दिखाई नहीं दे रही सोया बीन के भाव निकट भविश्य में क्या रहेंगे यह प्रशन सभी के मन में है सोया बीन भाव की इस रिपोर्ट में आये जाने की कोशिश करते हैं कि सोया बीन के भाव आगे क्या रहेंगे दरसल रभी सिजन की शुरुवात के बाद भी सोया बीन के भाव में भडोतरी नहीं हो पाई जबकि ग्रामिन शेत्रों से इन दिनों सोया बीन की आवग भी कमजोर है और किसान रभी फसलों की कटाई में भी वियस्त हैं आवग की कमी के कारण प्लांट पूरी शमता से नहीं चल पा रहे साथ ही देखा जाए तो विवाहिक सीजन की वज़े से सोया तेल में मांग जोरदार है आगे होली की मांग भी निकल रही है चबकि सोया तेल का स्टोक बजारों में प्यात मात्रा में नहीं है बीते दिनों की गिरावट को देखकर स्टोकिस्ट भी फिलाल संबल कर खरीदारी विदेशी बाजार सोयाबीन के भाव में विदेशों में कमजोर मांग के कारण सी बोट सोयाबीन कई सालों के निचले सरपर आ गया है ब्राजिल से कड़ी प्रतिसपर्धा के बीच अमेरिकी सोयाबीन सबताहिक निर्यात 84 फीसद गिरकर 55,900 टन पर पहुँच गया है उदर अमेरिका और ब्राजिल से सोयाबीन की खरीद की खबर से भी कीमतों पर दबाव बड़ा है वही 1.04 लाख टन सोयाबीन के साथ 3 जहाज ब्राजिल बंदरगा से अमेरिका के लिए रवाना होने वाले हैं ब्राजिल से 38 फीसद सोयाबीन शेत्र की कटाई हुई है जबकि पिछले साल यह 34 फीसद थी ब्राजिल में सोयाबीन की कटाई पूरी होने के बाद ही विदेशी बाजारों में सोयाबीन भाव की पूरी स्थिति स्पस्थ हो पाएगी ऐसे में बात करें अगर एर्जेंटीना की तो आर्जेंटीना में क्रिशी मंत्राले की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि ब्राजिल में सोया बीन का उत्पादन घटने की समभावना है लेकिन उपज घटने के बावजूद भारत से इसकी सप्लाई हो जाएगी अर्जेटिना में सोया बीन का उतपादन अनुमान 5 क्रोट टन का लगाया गया है उदर अमेरिकी क्रिशी विभाग की रिपोर्ट में वैश्विक तिलन उतपादन वर्ष 2023-2024 में घटा कर 6,590 लाग टन होने का अनुमान लगाया है यह कटोती ब्राजील में सोया बीन और चीन में सनफलार सीड का उतपादन कम होने की वज़ा से की गई है हाला कि इसकी भरपाई भारत में सरसो का उतपादन बढ़ने से हो जाएगी सोया बीन और सरसो दोने के उतपादन बढ़ने से हो सकती है सोयाबीन के दाम भी 12.65 डोलर प्रतिबुशल रहने की संभावना फिलाल व्यक्त की गई है जो कि पिछले साल से कम है रिपोर्ट में विश्व में सोयाबीन का उत्पादन 49.89 लाग टन से घटाकर 49.83 लाग टन रहने का नुमान लगाया गया है अर्जेंटिना में सोयाबीन का उत्पादन साल 2023-24 में 5 करोड टन होने का लगाया गया है जबकि 2021-22 में सूखे की वज़े से 0.5 करोड टन और वर्ष 2021-22 में 4 करोड 49.00 लाग टन हुआ था चीन में चालू वर्ष में 2 करोड 8.00 लाग टन जबकि 2022-23 में 2 करोड 2.00 लाग टन और 2021-22 में 1.63.00 लाग टन उत्पादन हुआ था ऐसे में अमेरीका से सोयाबीन का निर्याद घटेगा जबकि अर्जेंटिना ब्राजिल से बढ़ने की संभावना है वहीं अगर भारतिय बाजारों की बात की जाए तो पिछले दिनों महाराश्टर में MSP पर खरीद का खूब परचार परसार किया गया किन्तु अभी तक खरीद शुरू नहीं हुई MSP से नीचे सोयाबीन बिक रही है वास्ता में भारतिय किसानों का भागया सोया मील के निर्यात से जुड़ चुका है किसान ये अंदाजा लगा लेने के लिए मजबूर है कि सोया मील का निर्यात होगा ये नहीं यदि नहीं होता तब उध्योग के साथ स्टोकिस्ट किसानों को भी घाटा उठाना पड़ सकता है जबकि दूसी तरफ सोया बीन का कैरी ओवर स्टोक कुछ उध्योग काफी जादा बता रही है और प्लांट अपनी सुविधा के अनुसार सोया बीन में खरीदारी कर रहे है सोया मील का निर्यात कमजोर होने से क्रशिंग भी कम हो रही है और इसका सीधा बोज किसानों पर आ रहा है क्योंकि सोया बीन MSP से काफी नीचे बिखने लगा है उदर भारतिया बजारों में सरसो की फसल के दबाव की वज़े से भी सोया बीन के भाव पर असर पड़ा है नई फसल मंडियों में बड़ी मात्रा में आने के बाद सोया तेल मी दबाव में आ सकता है फिलाल पाम अत्वा सोया तेल में तेजी के असार नजर नहीं आ रहे उधर मलेशिया से कमजोर निर्याद बहतर उत्पादन में बड़त पर ब्रेक लगाता नजर आ रहा है और वही मलेशिया ने मार्च महीने में क्रूड पाम तेल का निर्याद शुल्ट में कोई परिवर्तन नहीं किया टैरिफ से बजार पर कोई प्रभाव पढ़ने वाला नहीं है और एक अन्य रिपोर्ट में कहा गया है कि अमेरीका में जन्वरी महीने में 185.780 मिलियन भुशल सोया बीन की पेराई की गई है जो कि दिसंबर महीने से 49 फीसद कम है बताया जाता है कि भीशन ठंड की वज़े से परिचालन में जो पेराई है वो घटी है अमेरीका में सोया तेल का स्टोक 10 फीसद बढ़कर 1.5.07 बिलियन पाउंड से अधिक हो गया है वहीं अमेरीका में सोया बीन का उत्पादन 2023 से आठ फीसद अधिक है जो कि 4.5.05 बिलियन भुशल तक पहुँचने का अनुमान है वहीं सोया बीन का सबताहिक निर्या 3-8 लाग तन अनुमान की निचली सीमा 3,53,000 तन पर सिमट गया है विश्व में उत्पादन को देखते हुए किसानों को मुंफली, तिली की और ध्यान केंडित कर देना चाहिए क्योंकि सोया बीन फिलाल लाब की खेती दिखाई नहीं दे रही, उत्पादकता भी नहीं बढ़ सकती है ऐसे में सोया बीन MSP से नीचे भी बिक रहा है अब सवाल ये उठता है कि राज्य सरकारों को इस और ध्यान देना चाहिए क्योंकि अगामी बोनी सोया बीन की ही होगी और हो सकता है किसान इससे मूँ मोरना शुरू कर दे गोर तलब है कि किसानों को प्रती साल कुछ न कुछ मातरा में अगर सोया बीन का रकबा घटे तो शायद अच्छे भाव मिल पाए क्योंकि कम उत्पादन होने पर ही सोया बीन के भाव बढ़ सकते है फिलाल उध्योग के पास आयात शुल्क बढ़ाने के इलावा कोई भी सुझाव नहीं है ऐसे में सरकार ने वाइदा बंद करके और आयात शुल्क में राहत देकर आवो भोकताओं का तेल निकलने से बचा लिया लेकिन इससे किसानों को भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है अब सोया बीन के भाव तभी बढ़ पाएंगे जब सरकार इसमें हस्तक शेफ करे ऐसे में सरकार आयात शुल्क लगा सकती है और समर्थन मुल्या पर सोया बीन की खरीदी शुरू कर सकती है बहराल इसके इलावा फिलाल सोया बीन की कीमते उठती हुई नजर नहीं आ रही जानकार मान कर चल रहे हैं कि जिस तरीके से सिनेरियो बनता हुआ दिखाई दे रहा है सोया बीन के भाव फिलाल दबाव में बने रह सकते हैं रिपोर्ट पसंद आई हो तो इस रिपोर्ट को लाइक करे और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करे Bureau Report, Market Times TV